हेलो दोस्तों तो आज का हमारा टॉपिक है PN Junction Diode. तो PN Junction Diode एक सेमीकंडक्टर मटेरियल होता है जिसमें N type and P type material का यूज किया जाता है। अब सेमीकंडक्टर मटेरियल क्या होता है? सेमीकंडक्टर मटेरियल वो मटेरियल होता है जिसके पास conductor as well as insulator की प्रॉपर्टी हो। तो देखिए, बेसिकली आपने टेंथ तक पढ़ा होगा कि तीन तरह के एलिमेंट होता है, एक होता है कंडक्टर, एक होता है इंसुलेटर और एक होता है सेमीकंडक्टर। अगर आपने केमिस्ट्री की लैंग्वेज में पढ़ा होगा तो कंडक्टर मतलब मेटल, नॉन मेटल और मेटलॉइड। तो जो भी मेटलॉइड होता है ना उसे सेमीकंडक्टर कहा जाता है, क्योंकि मेटलॉइड के पास कंडक्टर और इंसुलेटर दोनों की प्रॉपर्टी होती है। तो मेटलॉइड मतलब जो कि ना मेटल होता है ना मतलब ना वो कंडक्टर होता है ना वो इंसुलेटर होता है, तो उसे सेमीकंडक्टर कहा जाता है। मतलब सेमी का मतलब होता है दो, कंडक्टर का मतलब होता है जो कंडक्ट करे, सेमीकंडक्टर। तो PN junction PN junction diode एक सेमीकंडक्टर डिवाइस है जिस जो P type semiconductor and N type semiconductor से मिलके बना होता है। और ये ये एक तरीके का लाइक एक कंपोनेंट होता है जो क्या करता है कि जिसका सिंबल कुछ ऐसा होता है, आप देख सकते हो ये एन और पी, यानी इसमें एक तो P type semiconductor, P type वो सेमीकंडक्टर होता है जिसका वैलेंस इलेक्ट्रॉन तीन हो। अगर आपने सेमीकंडक्टर के बारे में नहीं पढ़ा तो पहले आप सेमीकंडक्टर के बारे में पढ़िए, उसके बाद आप इसे वीडियो को देखिए, क्योंकि सेमीकंडक्टर मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है। सेमीकंडक्टर की कुछ अपनी प्रॉपर्टी होती है कि जब उसका टेम्परेचर बढ़ता है तो उसकी कंडक्टिविटी बढ़ जाती है और रेजिस्टिविटी कम हो जाती है। तो जब तक आपको ये कॉन्सेप्ट समझ नहीं आएगा कि what is the semiconductor, then you can not, आप इसे फिर समझ नहीं पाओगे कि आखिरकार हम P type semiconductor N type semiconductor से ही uh, ये डायोड को क्यों बनाते हैं। तो आपको ये पता होना चाहिए कि पी टाइप सेमीकंडक्टर क्या होता है। तो पी टाइप सेमीकंडक्टर वो सेमीकंडक्टर होता है जिसके वैलेंस इलेक्ट्रॉन तीन होता है, और एन टाइप सेमीकंडक्टर वो सेमीकंडक्टर होता है जिसका वैलेंस इलेक्ट्रॉन चार होता है। It means both are, इसमें क्या होता है, इसमें एक इलेक्ट्रॉन कम होता है, एक इसमें इलेक्ट्रॉन ज़्यादा होता है। It means इनकी जो बॉन्डिंग होती है वो अच्छी होती है। और ये सेमीकंडक्टर जितने अप्रोक्सीमेट सेमीकंडक्टर के वैलेंस इलेक्ट्रॉन चार होते हैं और जित जिसमें चार वैलेंस इलेक्ट्रॉन होता है वो सेमीकंडक्टर कहलाया जाता है। अब सेमीकंडक्टर के बाद हम आते हैं अब पी टाइप और एन टाइप, दो तरह के मेटल इसमें यूज किया जाता है। एन टाइप अलग होता है, पी टाइप अलग होता है, ठीक है। अब मैं इसकी अंदर की बात करूँ तो ये इस तरीके का होता है। जो पी टाइप जो पी टाइप होता है इसके पास क्या होता है, होल होता है। पी का मतलब होता है पॉजिटिव, तो ये पॉजिटिव टर्मिनल के पॉजिटिव बैटरी से जोड़ा जाता है और ये एन टाइप को नेगेटिव से जोड़ा जाता है। तो पी टाइप के पास होल होता है और एन टाइप के पास इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। एन टाइप के पास क्या होता है, फ्री इलेक्ट्रॉन होते हैं। और बीच में जब ये आपस में कनेक्ट किए जाते हैं तो बीच में एक बैरियर बन जाता है, इधर होल का और इधर इलेक्ट्रॉन का। तो जब इसे बैटरी से कनेक्ट किया जाता है तो ये फ्लो करता है। जब इसे पॉजिटिव से, यानी जो पी टाइप है इसे पॉजिटिव से और एन टाइप को नेगेटिव से कनेक्ट किया जाता है तो इसमें से करंट फ्लो करता है। जब करंट फ्लो करता है तो उसे फॉरवर्ड बाइस कहते हैं, और जब इसे नेगेटिव से और इसे पॉजिटिव से जोड़ा जाता है तो इसे रिवर्स बायस कहते हैं, क्योंकि इसमें करंट फ्लो नहीं करता है। और एक होता है जीरो, जब इसमें वोल्टेज अप्लाई नहीं करते तो वो मतलब वो रेरर कंडीशन है, क्योंकि जब हम सर्किट को जोड़ रहे हैं तो हम सर्किट को तो यूज करेंगे ना। तो बेसिकली इसमें दो होते हैं, एक पी टाइप सेमीकंडक्टर यूज किया जाता है, एक एन टाइप सेमीकंडक्टर यूज किया जाता है। और जो बीच में जब आप कनेक्ट करते हैं तो जब कनेक्ट करते हैं तो एक पॉइंट, एक लाइन आ जाती है जिसे डिप्लेशन लेयर कहा जाता है, ठीक है। उसके बाद operation of PN junction diode. Operation की बात करते हैं तो इसे यूज करने का रिवर्स जीरो बाईस, जीरो बाईस में क्या होता है कि हम इस सर्किट पे कोई वोल्टेज अप्लाई नहीं करते हैं तो उसे जीरो बाईस कहते हैं। रिवर्स बाईस, रिवर्स बाईस में क्या होता है, जो ये जो पी टाइप है, ये जो पी टाइप है इसे क्या करते हैं हम नेगेटिव से जोड़ देते हैं, और जो एन टाइप है इसे क्या करते हैं पॉजिटिव से जोड़ देते हैं। तो इसमें जब पॉजिटिव से जोड़ते हैं और इसे नेगेटिव से जोड़ते हैं तो इसके अंदर से हमारा करंट फ्लो नहीं होता है, कोई भी फ्लो नहीं होता है करंट का, तो इसे रिवर्स बायस कहते हैं। और रिवर्स बायस में क्या होता है, जो रेजिस्टेंस है और जो जो रिवर्स बायस में क्या होता है कि जो ये डिप्रेशन लेयर है ये बढ़ जाता है, ये और चौड़ा हो जाता है। आ, वैसे ही जैसे कि आ, उसके बाद क्या आता है फॉरवर्ड बायस। फॉरवर्ड बायस में क्या होता है, करंट फ्लो होता है और ये इसका जो ये डिप्रेशन लेयर है ये छोटा हो जाता है, क्योंकि आ, जो इलेक्ट्रॉन्स है, जो होल है वो इलेक्ट्रॉन के पास चले जाता है और जो होल है वो इलेक्ट्रॉन से फिल हो जाते हैं, बढ़ जाते हैं। हाँ, तो PN Junction Diode में इतना ही था कि इसके वैसे तो नॉर्मली दो टाइप में देखा जाता है, एक रिवर्स बायस एक फॉरवर्ड बायस। फॉरवर्ड बायस हो जिसमें करंट फ्लो हो रहा होता है, रिवर्स बायस हो जिसमें करंट फ्लो नहीं हो रहा होता है। और जीरो बायस का यूज इसलिए नहीं करता क्योंकि इसमें सर्किट के ऊपर कोई भी हम वोल्टेज अप्लाई नहीं करता। जब हम इनपुट ही नहीं देंगे तो हमें आउटपुट क्या मिलेगा, ओके। उसके बाद आता है PN Junction Diode और इसे zero biasing PN junction diode. इसमें डायग्राम में दिखा रखा है कि जब हमने सर्किट में कोई वोल्टेज अप्लाई नहीं किया है तो क्या हमें वोल्टेज मिलेगा। बेसिकली क्या होता है कि जो हमारा सेमीकंडक्टर की कुछ प्रॉपर्टी है, जितने भी सोलर पैनल बने होते हैं सारे के सारे सेमीकंडक्टर से बने होते हैं, ठीक है। तो उनमें क्या होता है कि वो जो पैनल है ना वो नॉर्मल टेम्परेचर पे भी वो कुछ वोल्टेज को क्रिएट कर देता है, जनरेट कर देता है। तो zero point three to zero point seven volt create कर देता है। सबकी अलग अलग वैल्यू होती है, सिलिकॉन की अलग वैल्यू होती है, जर्मेनियम की अलग वैल्यू होती है, ठीक है। Reverse bias PN junction diode. अब रिवर्स बायस में क्या होता है, देखिए जो हमारा पी टाइप पी चैनल है यानी पी पी टाइप सेमीकंडक्टर है उसे हमने किससे जोड़ दिया, नेगेटिव से, और जो एन टाइप है उसे पॉजिटिव से जोड़ दिया। तो देखिए क्या होगा, नेगेटिव और पॉजिटिव अट्रैक्ट कर जाएगा। देखिए क्या होता है, हमें पता है कि अनलाइक चार्ज क्या करता है, रिपल करता है, और लाइक चार्ज जैसा अनलाइक चार्ज क्या होता है, अट्रैक्ट करेगा। एक नेगेटिव, ये नेगेटिव ये पॉजिटिव है, ये क्या हो गया अनलाइक चार्ज। अनलाइक चार्ज में क्या करेगा, ये अट्रैक्ट कर लेगा, तो यहाँ पे इलेक्ट्रॉन का फ्लो नहीं होगा। वैसे नेगेटिव और पॉजिटिव ये भी क्या करेगा, अट्रैक्ट कर लेगा, तो ये ब्लॉक हो जाएगा। जब ब्लॉक होगा तो सारे इलेक्ट्रॉन इधर आ जाएंगे, सारे ऑल इधर आ जाएंगे, तो ये जो डिप्रेशन लेयर है ये और बड़ा हो जाएगा। तो इसलिए इसमें डिप्रेशन लेयर बड़ा दिखा रखा है और इसके अंदर करंट का फ्लो नहीं होता। लेकिन जब बहुत ज़्यादा वोल्टेज को बढ़ा दोगे तो आपका डायोड ब्रेक डाउन हो जाएगा, जिससे ब्रेक डाउन या लीकेज वोल्टेज या लीकेज करंट कहा जाता है। Break down condition, leakage voltage, leakage leakage current. इसमें क्या होता है कि हमारा जो डायोड है वो ब्रेक डाउन हो जाता है, यानी ख़राब हो जाता है।
जब हमें ब्रेकडाउन मतलब इस कंडीशन में हमारा डायोड जलसा जाता है। उसके बाद आता है forward bias PN junction diode. Forward bias में क्या होता है कि जो हमारा पी टाइप और पी लेयर है उसे क्या किया जाता है, पॉजिटिव से जोड़ा जाता है, और जो एन है उसे नेगेटिव से जोड़ा जाता है। अब देखिए क्या होता है, ये पॉजिटिव है, ये पॉजिटिव, हमें पता है कि लाइक चार्ज यानी सेम चार्ज हमेशा एक दूसरे को रिपल करते हैं। कहते हैं ना कि एक जंगल का एक ही शेर हो सकता है, एक ही राजा हो सकता है। वैसे ही क्या है कि यहाँ पे क्या करेगा, ये जो पॉजिटिव है ना, जब पॉजिटिव को बैटरी से जोड़ा जाएगा ना तो ये चार्ज ऐसे जाएगा, जब ऐसे जाएगा ना तो इसके जो चार्ज है ना इस, इस, इस चार्ज से दूर भागेंगे, क्योंकि ये एक अकेला राजा है। कहने का मतलब ये जंगल है, ये जंगल में कई सारे जानवर और ये अकेला शेर है। तो जब शेर ऐसे जाएगा ना, जब शेर ऐसे ऐसे जाएगा तो ये जितने भी जानवर है ना वो सब भागेंगे, वो नदी क्रॉस करेंगे। तो नदी ये रहा, ये हमारा नदी है मान लो, तो जंगल के जितने जानवर हैं ना वो नदी के अंदर कूद जाएंगे, कूद जाएंगे। उन्हें पता है कि अगर मैं यहाँ रहा तो मैं मर जाऊंगा, तो वो सोचते हैं कि मैं कूद के कहीं और पहुंच जाऊंगा। तो जब ये इलेक्ट्रॉन्स फ्लो करता है इधर से, जब इधर से करंट फ्लो करता है, ठीक है, इधर से करंट फ्लो किया, यहाँ के जितने जानवर थे सब इसमें कूद गए। तो जब इसमें कूद गए ना, तो इसमें कूद गए तो इस, अब ये तो नहीं कि समुद्र के अंदर रुक जाए, तो वो आगे बढ़ते हैं धीरे धीरे। बाई चांस मान लीजिए कि अब इसके अंदर कूद गए, मरेंगे नहीं क्योंकि पानी है, जाहिर सी बात है वो जानवर है, तो वो क्या करता है वो आगे पहुंच जाता है, उसके बाद फिर ये पूरा सर्किट कंप्लीट कर देते हैं। तो इस तरीके से करंट का फ्लो होना शुरू हो जाता है, ठीक है, इसमें करंट का फ्लो होना शुरू हो जाता है। लेकिन रिवर्स बायस में क्या होता है कि रिवर्स बायस में मान लीजिए कि देखिए हमारा शेर इधर है, हमारा शेर इधर है, हमारा शेर यहाँ से ऐसे नहीं जा सकता क्योंकि यहाँ पे बीच में रास्ता नहीं है। ये बीच में हमारा मान लीजिए कि पुल है, ये पुल टूटा हुआ है, तो हमारा जो जो टाइगर है वो इधर नहीं आ सकता। वो तो टाइगर क्या करेगा, वो टाइगर इधर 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 जाएगा। अब जब टाइगर यहाँ पहुँच गया तो उसने देखा कि समुद्र है, समुद्र होने के बाद देखो यहाँ के देखो होता क्या है कि जा, जो जानवर होते हैं इन्हें, इनके पास दो ऑप्शन है कि ये तो ये शेर के आ तो मर जाए या तो कूद के अपने एक बार, मतलब शेर देखो शेर तो छोड़ेगा नहीं, जाहिर सी बात है पकड़ लेगा तो खा ही जाएगा। तो मतलब ये जो कंडीशन है इसमें मरना है किसी भी कीमत पर, लेकिन ये जो कंडीशन है इसमें जानवर बच सकते हैं। तो मतलब जानवर मीन्स एनिमल्स, एनिमल्स मतलब मर इसमें बच सकते हैं। तो वो क्या करते हैं, रिस्क ले लेता कि इसके आ तो मरने से अच्छा हम कूद के मर जाएँ। लेकिन शेर क्या करेगा, शेर यहाँ से ऐसे यहाँ जाएगा, लेकिन ये कहेगा यार यहाँ तो पानी है, इसके अंदर अगर मैं कूदूंगा तो मैं मर सकता हूँ। तो शेर नहीं कूदेगा, वो क्या करेगा, वो वेट करेगा कि मुझे कोई दूसरा रास्ता मिले, तो वो यहीं बैठा रहेगा। तो इसमें करंट फ्लो नहीं होगा, और ये इसमें करंट फ्लो नहीं होगा क्योंकि शेर ने वो उस पॉइंट को पार नहीं किया। अगर शेर इसमें कूद जाता तो जाहिर सी बात है वो बच जाता, फिर वो आगे बढ़ जाता, लेकिन उसने ऐसा नहीं किया क्योंकि उसके पास ऑप्शन है, वो वेट करेगा। तो जिस कारण जो हमारे रिवर्स बायस होता है इसके अंदर करंट फ्लो नहीं होता है। और जो ये टॉपिक था, मतलब ये जो शेर था और एनिमल से, ये बस एक मतलब समझाने का तरीका है। आप एग्जाम में मतलब क्या जाना कि शेर नहीं जंप कर पाएगा। रियल लाइफ में क्या होता है कि जब ये नेगेटिव और जब ये पॉजिटिव है तो जब ये नेगेटिव इनकी तरफ ट्रैवल करेगा ना तो पॉजिटिव, जैसे कहने का मतलब है कि सारे लड़के हैं और एक लड़की है, तो जब ये लड़की इनके पास जाएगी ना तो सारे लड़के यहीं रुक जाएंगे, फिर वो पढ़ाई पे ध्यान नहीं देंगे। रियल लाइफ में ऐसा ही होता है कि अगर मान लो कि आप इंजीनियरिंग कॉलेज में एक लड़की को भेज देते हो तो सारे लड़कों का ध्यान उन्हीं लड़की की तरफ होता है कि यार लड़कियाँ आ गई है, मतलब एक होता है ना वैसा इनके साथ होता है कि जो ये पॉजिटिव है, ये लड़के हैं, ये लड़कियाँ हैं, और मान लीजिए कि लड़की एक लड़का, जब एक लड़का कई लड़कियों के बीच में जाएगा तो पढ़ नहीं पाएगा, वही प्रॉब्लम है कि इनके साथ ये प्रॉब्लम होती है। लेकिन जब कई लड़के के साथ एक लड़का ज्वाइन करेगा तो वो बहुत अच्छा परफॉर्म करेगा, और कई लड़कियों के साथ एक लड़की ज्वाइन करेगी तो बहुत अच्छा परफॉर्म करेगी। तो इसमें फॉरवर्ड बायस कहने का मतलब है सबका रिजल्ट अच्छा आएगा। Junction diode deal with the ideal and real characteristic. Ideal का मतलब क्या होता है कि हमारा जो लॉसेस है वो जीरो। तो अगर हम आइडियल की कंडीशन में देखें ना तो हमारा, अगर आइडियल की कंडीशन में देखें तो उनका कहना है आइडियल वालों का कि जो हमारा वोल्टेज है वो तुरंत हमें आउटपुट देने लगता है, जैसे हमने इनपुट को कनेक्ट किया वैसे हमारा आउटपुट देने लग गया। लेकिन रियल करेक्टरिस्टिक में क्या बताता है कि जीरो पॉइंट सेवन वोल्ट से जब तक ऊपर नहीं जाता हमारा डायोड कंडक्ट करना शुरू नहीं करता है, ऐसा ये कह रहा है। हाँ, उसके बाद सिंपल बत, सिंबल दे रखा है, सिंबल दोनों का सेम होता है। फॉरवर्ड बाइस में आ, इसने क्या कहा कि तुरंत हमारा जैसे हमने इनपुट से जोड़ा मैं आउटपुट मिलने लगे, लेकिन प्रैक्टिकली ऐसा नहीं होता। रियल लाइफ में क्या होता है कि हमने पॉजिटिव दिया और जीरो पॉइंट सेवन वोल्ट से जब ऊपर गया ना उसके अंदर डायोड के अंदर तो वो कंडक्ट करना शुरू किया। और रिवर्स बायस में क्या करता है वो एज अ जैसे कि ओपन सर्किट की तरह काम करता है। अभी इसमें सर्किट ओपन है, ये सर्किट क्लोज नहीं है, ये सर्किट क्लोज कहा जाता है, ये सर्किट ओपन कहा जाता है, तो ये ओपन सर्किट की तरह वर्क कर रहा है। लेकिन इसमें ऐसा नहीं होता। इसमें क्या कह रहा है कि आपका जो सेमीकंडक्टर है ना, अगर आप उस पर रिवर्स वोल्टेज अप्लाई करते हो तो क्या करता है वो खुद एक वोल्टेज जनरेट करने लग जाता है जीरो पॉइंट सेवन वोल्ट। क्योंकि अब अगर आप रिवर्स वोल्टेज अप्लाई कर रहे हो तो जाहिर सी बात है डायोड गर्म होगा, डायोड का जो टेम्परेचर है वो इंक्रीज होगा और टेम्परेचर इंक्रीज होने से उसकी रेजिस्टिविटी कम हो जाएगी और उसका जो आ, एक जो सेमीकंडक्टर है उसकी प्रॉपर्टी है कि अगर उसका टेम्परेचर वेरी कर रहा है तो उसके अंदर करंट वोल्टेज खुद पे खुद क्रिएट होने लग जाएगा, ये उसकी प्रॉपर्टी है। ठीक है, अगर आप we we I characteristic देखें तो we I characteristic का मतलब क्या, voltage and current and voltage के बीच की कैरेक्टरिस्टिक की कैसे ये वेरी करता है। तो देखिए एक डायोड में जब जीरो पॉइंट पर अगर हम वोल्टेज अब सप्लाई करते हैं तो वो डायोड ऑफ मोड में रहता है, उसमें कोई भी करंट फ्लो नहीं होता। लेकिन जैसे जैसे हम वोल्टेज बढ़ाते हैं तो वैसे वैसे धीरे धीरे करंट बढ़ता, करंट बढ़ता, करंट बढ़ता, और एक समय पे हमने वोल्टेज को इतना बढ़ा दिया, ठीक है, तो जैसे ही वोल्टेज को ज़्यादा बढ़ा दिया ना तो उसका जो डिप्लेशन लेयर है वो ब्रेक कर जाएगा, और जैसे डिप्लेशन लेयर ब्रेक करेगा वो क्या करेगा, उसका करंट की वैल्यू बढ़ जाएगी, ठीक है।
वैसे रिवर्स बायस में, रिवर्स बायस का मतलब क्या आपने देखो दो तरीके थे हमारे पास, एक तो फॉरवर्ड, जिस फॉरवर्ड बायस, एक रिवर्स बायस। अब रिवर्स बायस में क्या है कि आपने अपोजिट डायरेक्शन में कनेक्शन कर रखा है और उसमें आप वोल्टेज को बढ़ाए जा रहे हो, बढ़ाए जा रहे हो, तो एक टाइम पे क्या होगा कि जो आपका डिप्लेशन लेयर है ना वो चौड़ा तो हो ही रहा होगा, एक, एक समय पे जाके वो डिप्लेशन लेयर ब्रेक हो जाएगा। ब्रेक हो जाएगा मतलब क्या है कि सबकी एक कैपेसिटी होती है, ऐसा नहीं कि आप डिप्लेशन लेयर को बहुत ज़्यादा बढ़ा दो फिर बाद, बाद में आ, वो डिप्लेशन लेयर एकदम से बिल्कुल ही स्ट्रॉन्ग हो जाए। तो जब आप डिप्लेशन लेयर को बहुत ज़्यादा बढ़ा दोगे तो ब्रेक डाउन कर जाएगा, और जिस ब्रेक डाउन करने के कारण क्या है कि वो एकदम से करंट को इतना बढ़ा देगा कि डायोड बर्न हो जाएगा आपका। इसमें भी ऐसा है, लेकिन इसमें क्या है वोल्टेज की वैल्यू एक फिक्स है और इसमें वेरी कर रही है, तभी ये डायोड कंडक्ट कर रहा है, अदरवाइज ये कंडक्ट नहीं करेगा। इसमें आपने बाई चांस वोल्टेज की वैल्यू मान लीजिए कि बहुत ज़्यादा बढ़ा दी तो इसमें भी बर्न होने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं, लेकिन इसके, इसके मुकाबले इसमें कम है, क्योंकि ये रिवर्स में, ये गलत डायरेक्शन में गाड़ी चल रही है और ये सही डायरेक्शन में चल रही है, तो हमेशा सही डायरेक्शन में एक्सीडेंट होने के चांस कम होते हैं, लेकिन होते हैं। ऐसी बात नहीं कि आप अगर सही डायरेक्शन में गाड़ी चला रहे हो तो वो एक्सीडेंट नहीं होगा, होता है, लेकिन अगर आप ओवर स्पीड में चला रहे हो तो अदरवाइज। और इसमें क्या, अगर आप लो स्पीड में भी चला रहे हो लेकिन आप उसे चला रहे हो अपोजिट डायरेक्शन में, तो वो क्या होगा, ब्रेक डाउन हो जाएगा। तो इसमें ब्रेक डाउन होता है, लेकिन उसी ब्रेक डाउन को बच, उसी ब्रेक डाउन से बचाने के लिए जेनर डायोड का यूज किया जाता है। जेनर डायोड एक तरीके का डायोड होता है जो रिवर्स में चलाने के लिए यूज किया जाता है। मान लीजिए कि देखिए हमारे पास ना कभी-कभी एक ही रोड होता है, वन टू वे रोड होता है, मतलब एक एक ही रोड पे टू वे यूज किया जाता है। तो यहाँ जनरल डायोड का यूज किया जाता है। इसे टू वे आप बेसिकली टू वे की तरह समझ सकते हो, जिस पे गाड़ी आ भी रही है, जिस पे गाड़ी जा भी रही है। तो जनरल डायोड को बेसिकली टू वे की तरह यूज किया जाता है, जिसमें गाड़ी आ भी, आ भी सकती है और जा भी सकती है। और ये गाड़ियों को मतलब ये जो करंट और वोल्टेज है उन्हें इतना ज़्यादा डैमेज नहीं कर पाता है, क्योंकि ये इस तरीके से डिजाइन किया होता है कि इसमें करंट आ भी सकता है जा भी सकता है। जैसे कि इस डायोड में क्या आता है कि आपका जो करंट है, इस डायोड में क्या करंट है वो पॉजिटिव इधर से नेगेटिव इधर से, मतलब ये इस तरीके से सर्कल चल रहा है, ठीक है, इस तरीके से गोल ऐसे चल रहा है। लेकिन जनरल डायोड में क्या होता है कि ऐसे भी ऐसे भी जनरल डायोड में किसी भी डायरेक्शन से वो चल सकता है, इसमें कोई दिक्कत नहीं होती। ये जनरल डायोड की खासियत होती है, इसीलिए जनरल डायोड का यहाँ यूज किया जाता है रिवर्स बायस में। जैसे कि मान लीजिए आपने कोई सर्किट बनाया, आपको सर्किट में रिवर्स करंट भी चाहिए कि नहीं यार ये इधर से जा रहा है तो इधर से आना भी चाहिए, तो उसमें आप जनरल डायोड का यूज कर सकते हैं। यहाँ देखिए आपने बेसिकली आपने यहाँ तक बढ़ाया वोल्टेज, और जब वोल्टेज ज़्यादा बढ़ गया तो उसका डिप्लेशन लेयर ब्रेक हो गया और करंट बहुत ज़्यादा बढ़ गया। अब जब करंट बढ़ गया तो इससे आपका डायोड ख़राब हो सकता है, लेकिन ये बढ़ गया तो ये यहाँ शो कर रखा है। अब ये जिस पॉइंट पे बढ़ता है, वैसे ये पॉइंट यहाँ नहीं, इस उस ये पॉइंट नी नी वोल्टेज कहा जाता है इसे। नी वोल्टेज वो वोल्टेज होता है जिसमें हमारा जो डिप्लेशन लेयर है वो ब्रेक हो जाता है, उसे नी वोल्टेज कहते हैं, ठीक है।
और इस पे बेसिकली इसमें इन्होंने बता रखा है कि सिलिकॉन 0.7 वोल्ट होता है सिलिकॉन के लिए। जैसे जैसे ही आपने वोल्टेज अप्लाई किया, जैसे वो 0.7 वोल्ट से ऊपर गया ना आपका सिलिकॉन, आपका जो डायोड है अगर वो सिलिकॉन का बना तो वो कंडक्ट करने लगेगा, और आपका वही डायोड जर्मेनियम का बना तो उसे 0.3 वोल्ट से जैसे वो ऊपर जाएगा वैसे वो डायोड कंडक्ट करने लगेगा। ओके, उसके बाद आता है डायोड रेक्टिफायर। बेसिकली जो डायोड का यूज किया जाता है, बेसिकली का मतलब जैसे कि ज़्यादातर जो डायोड का यूज किया जाता है रेक्टिफिकेशन के पर्पज से यूज किया जाता है। आफ्टर इसके बाद हम क्लिपिंग भी कर पढ़ेंगे, क्लैपर भी पढ़ेंगे। तो मतलब स्टार्टिंग में जो डायोड का यूज किया गया वो रेक्टिफायर में यूज किया गया। और बेसिकली बहुत ईजी टॉपिक है, इसलिए इस टॉपिक का जो दिया है वो सबसे पहले दे रखा है। Half wave rectifier. Half wave rectifier में क्या होता है, जो डायोड होता है वो क्या करता है, हमारे एसी करंट को, अल्टरनेटिव करंट को डायरेक्ट करंट में कन्वर्ट कर देता है। तो आपको ये पता होना चाहिए कि अल्टरनेटिव करंट और डायरेक्ट करंट में क्या अंतर होता है। तो अल्टरनेटिव करंट वो करंट होता है जिसके पास फ्रीक्वेंसी होती है, कुछ फ्रीक्वेंसी होती है। अब ऐसा नहीं कह सकते फिफ्टी एट, उसके पास कुछ भी फ्रीक्वेंसी हो सकती है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस सौ एक सौ बीस, कुछ भी हो सकती है। लेकिन जो हमारे पास डीसी होती है उसमें कोई फ्रीक्वेंसी नहीं होती, उसकी फ्रीक्वेंसी जीरो होती है। तो बेसिकली आप इतना समझ लीजिए समझ लीजिए कि एसी के पास फ्रीक्वेंसी होती है, डीसी के पास कोई भी फ्रीक्वेंसी नहीं होती है। तो हमारा जो डायोड होता है वो क्या करता है, फ्रीक्वेंसी को, जैसे मान लीजिए एसी के पास फ्रीक्वेंसी है तो उसमें से फ्रीक्वेंसी को रिमूव कर देता है। अब फ्रीक्वेंसी को रिमूव करने की मतलब आप ये कहो कि फ्रीक्वेंसी को रिमूव कर दिया, ये ये कहो कि एसी को डीसी में कन्वर्ट कर दिया, ठीक है। जब एसी को डीसी में कन्वर्ट करने के फॉर्मूला को या सिस्टम को या फिनोमिना को रेक्टिफिकेशन कहते हैं। क्या कहते हैं, रेक्टिफिकेशन। और रेक्टिफायर किसे कहते हैं, जो जो रेक्टिफायर एक डिवाइस होता है जो एसी को डीसी में कन्वर्ट करे, ये पूरा रेक्टिफायर कहलाएगा। ये आपको जो इस डायग्राम दिख रहा है रेक्टिफायर कहलाएगा, क्योंकि ये पूरा सर्किट काम करे यहाँ पे कन्वर्ट करने में। तो रेक्टिफायर एक डिवाइस होता है, रेक्टिफिकेशन एक प्रोसेस होता है जिसमें एसी को डीसी में कन्वर्ट किया जाता है। बेसिकली रेक्टिफायर दो टाइप के होते हैं, half wave rectifier and full wave rectifier. Half wave rectifier है जैसे कि आप डायग्राम में देख सकते हो, फुल वेव रेक्टिफायर भी दो टाइप के होते हैं, central tap rectifier and bridge type rectifier. तो वो हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे, यहाँ इतना ठीक है इस इस वीडियो के लिए। और एक बार हम ये देख लेते हैं पीक इनवर्स वोल्टेज क्या होता है। पीक इनवर्स वोल्टेज वो वोल्टेज होता है जिसमें कि आपका जो मैक्सिमम वोल्टेज है उस पर आपका जो डायोड है वो कंडक्ट कर सकता है या नहीं। आपका ऐसा तो नहीं कि मैक्सिमम वोल्टेज जाते ही आपका डायोड जल गया। तो इसे पीक इनवर्स वोल्टेज वो मैक्सिमम वोल्टेज होता है जिसपे आपका रेक्टिफिकेशन मतलब चालू हो, डायोड हो, विथ स्टैंड हो, आ, कि कोई प्रॉब्लम ना हो आपके डायोड में रिवर्स बायस पीरियड में। जैसे कि मान लीजिए कि आपका वोल्टेज ऐसे चल रहा है तो ये रिवर्स बायस आ गया, जब रिवर्स बायस आया तो कोई प्रॉब्लम तो नहीं आने वाला ना आपके डायोड में, और इस मैक्सिमम पॉइंट पर कोई प्रॉब्लम तो नहीं आने वाला, वो आपको पीक इनवर्स वोल्टेज यानी पीक इनवर्स वोल्टेज की वैल्यू होती है जो ये प्रेजेंट करती है कि आपका जो डायोड है वो मैक्सिमम इतना वोल्टेज तक को तक विथ स्टैंड रह सकता है। मतलब आप कोई भी चीज़ लेने जाओगे ना कोई अप्लायंस है तो उस पर लिखा रहता है मैक्सिमम वोल्टेज 240 वोल्ट। कहने का मतलब है कि उसका जो पी इनवर्स वोल्टेज होता है, पीक इनवर्स वोल्टेज होता है, वो 240 वोल्ट होता है, वो तो 240 वोल्ट तक विथ स्टैंड रह सकता है, अदरवाइज वो आगे उसके बाद वो ख़राब हो सकता है। तो वही चीज़ इसमें है कि एक डायोड की कैपेसिटी को अगर हमें देखना हो तो पीक इनवर्स वोल्टेज देखें कि उसकी जो मैक्सिमम पीक इनवर्स वोल्टेज है वो कितना है, और ये बहुत ही बहुत ही ज़रूरी है अगर आप कोई भी सर्किट बना रहे हो तो, क्योंकि आपको ये पता होना चाहिए कि वो सर्किट कितने वोल्टेज तक ऑपरेट किया जा सकता है। मान लीजिए कि आजकल मार्केट में छोटे छोटे इलेक्ट्रॉनिक ब्लूटूथ आ गई हैं, कोई भी चीज़ आ गई, तो उनकी जो मैक्सिमम वोल्टेज होते हैं वो बहुत ही ज़रूरी होता है। अगर आपने पाँच वोल्ट का वो सर्किट है, आपने छः वोल्ट दे दिया तो आपका सर्किट वहीं क्या हो जाएगा, ख़राब हो जाएगा। तो इसीलिए इन चीज़ों को बहुत ध्यान देखना पड़ता है। पीक इनवर्स वोल्टेज ये सब बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इन टॉपिकों को एक बार आप रिवीजन ज़रूर कीजिएगा। Then thank you for watching this video and please support us.